नमस्कार डियर स्टूडेंट, chemistry के अंदर हमने लास्ट वीडियो में देखा type of unit cell. Unit cell वैसे हमने प्रिमिटिव और सेंट्रिक सेंटर्ड unit cell दो तरह के देखे, और उसमें भी यहाँ पे एक नया क्वेश्चन हो रहा है कि भाई ये जो आपके unit cell है, possible variation in unit cell, मतलब ये unit cell में कितनी पॉसिबिलिटी होती है डिफरेंट डिफरेंट, तो वो हम यहाँ पे थोड़ा सा स्टडी करना चाहते हैं। आज का ये पूरा टॉपिक एमसीक्यू बेस्ड रहेगा क्योंकि उसमें से एमसीक्यू ही आएगा, थियरी पोर्शन में नहीं आएगा। Inspection of a wide variety of crystal leads to the conclusion that all can be regarded as conforming to one of the seven regular figure. इसमें से सेवन फिगर्स है, देखो आप सब देख सकते हो, one two three four five six seven. तो आपकी बुक में भी है। The this basic regular figures are called seven crystal system. ये सात स्ट्रक्चर आपके सामने है ना, वही जनरली इंटरकन्वर्टन मिक्सअप हो हो के वो इ-, इ-, इसी में ही यही स्ट्रक्चर है। तो उसमें वो चार जो थे आपने बताया हमने, सेंट्रिक और प्रिमिटिव, वो सब मर्ज हो हो के ऐसी चार फिगर बन सकती है सेवन टाइप की। To which system a given crystal belongs to it's determined by measuring the angle between its faces and deciding how many axes are needed to define the principal figures of its shape. तो दोस्तों ये समझ में आया प्रिंसिपल फिगर। आपके सामने ये क्यूब रखा है, सबने एक क्यूब देखा होगा। वो क्यूब के अंदर अगर आप देखोगे तो all the sides A B and C, length breadth and height all are same for here. Yes. दूसरी चीज़ कि ये सब का अल्फा बीटा एंड गैमा भी सेम होता है, वो भी 90 होता है क्योंकि वो हर साइड से सिमिलर होता है। तो क्यूब, हमने क्यूबॉइड की, क्यूब की बात कर रहा हूँ जो हम खेलने के लिए डाइस के फॉर्म में यूज़ करते हैं, तो वो अपना एक क्यूब हो जाएगा। तो ऐसा एक फॉर्मेट होता है। टेट्रागोनल, जिसको हम ऑयल का टीन का डब-, डिब्बा बोलते हैं, जो आगे वाले वीडियो में हमने जो एग्जाम्पल दिया था लॉरी वाला, उसमें जो तेल के डिब्बे थे उसमें आप देख सकते हो कि बेस पूरा लेंथ और ब्रीथ वो दोनों सिमिलर होते हैं, बाकी ये हाइट डिफरेंट होती है। तो ए इक्वल टू बी is not equal to C हो जाएगा, सही ना? यस। अब अल्फा बीटा गामा, क्योंकि उसमें पूरे एंगल्स जो है वो 90 के ही रहते हैं, तो इसीलिए इट इज़ 90 लाइक क्यूब। तो alpha beta and gamma is equal to 90। चलो ये ऑर्थोरोहम्बिक, तो आपको यहाँ पे कुछ मैंने लिख के दिया है, इट्स अ सीपीयू। तो व्हाट इज सीपीयू? तो सीपीयू क्या करेगा? तो सीपीयू में ये लेंथ, ब्रीथ और हाइट तीनों डिफरेंट होते हैं, और डिफरेंट है इसीलिए हम बोल सकते हैं कि A is not equal to B is not equal to C. और अल्फा बीटा गामा वो तो सेम है, क्योंकि वो सीपीयू में सब में हम देखेंगे तो ऑल कॉर्नर्स जो होते हैं वो 90 के रहते हैं, क्योंकि वो क्यूब की तरह ही रहेगा, सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड रहते हैं ये। हेक्सागोनल, ये क्या है? हेक्सागोन आपके पास अगर पेंसिल है ऐसा ऐसा वाला, तो ये पेंसिल के अंदर ये 6, जैसे बेंजीन में हमें हेक्सागोन दिखते हैं वैसे ऐसे 6 ऊपर से देखेंगे तो पेंसिल ऐसी दिखती है, ऐसी वाली ऐसी है। तो अब क्या हुआ कि ये अगर ऊपर से देखा और ऐसी दिख रही है तो समझ लो कि इसमें हमें क्या मिल रहा है, ये लेंथ और breadth A and B are same, but C is what, तो सी ये है इसमें देखो ये परपेंडिकुलर दिस प्लेन, तो ये होगा आपका सी, तो वो डिफरेंट हो जाएगा। तो इसमें मिलेगा A equal to B is not equal to C. Alpha and beta, ये अल्फा और इसके साथ ही दूसरा बीटा होगा, तो ये दोनों कितने होंगे 120। लेकिन ये अगर सामने आया ऊपर वाला, सॉरी ये वन, अ, नाइन्टी होगा, ट्वेंटी होंगे, अल्फा और beta is equal to ninety, but gamma is equal to 120, क्योंकि वो गामा वो जो ये है ना आपका एक्सिस सी वाला, उसके सामने वाला गामा है, तो अगर ये एक्सिस है तो इसका सामने वाला ये हो जाएगा, तो वो 120 है। बाकी इसके साथ, इसके साथ अगर ये ऐसे बनाएगा बॉन्ड, सॉरी कॉर्नर, तो वो 90 एंगल मिलता है हमें, हेक्सागोनल हो गया। अब आ रहा है रोहम्बोहेड्रल। रोहम्बोहेड्रल क्या है? तो सेवन, अ, रोहम्बोहेड्रल में ये क्यूब जो है उसी को थोड़ा हमने बेंट कर लिया, यहाँ से ये क्यूब था ना, इसको हमने थोड़ा सा ऐसा क्या किया, इसको थोड़ा सा हमने, अ, मोड़ दिया, इसीलिए ये बेंट हो गया। तो ए बी सी तो सेम रहेगा, But alpha beta gamma change हो जाएगा क्योंकि वह छोटा बड़ा हो जाएगा। तो A B is equal to C is equal हो सेवन हो गया, अल्फा बीटा और gamma are not equal to 90, वो डिफरेंट हो जाएगा। फिर ट्राई क्लिनिक आ रहा है तो उसको मैं इसके साथ मैच कर रहा हूँ सीपीयू के साथ, तो हम बोलेंगे इसको बेंट सीपीयू, इसको थोड़ा सा बेंट कर लिया तो मुझे ये मिल गया, तो इसीलिए ये ट्राई क्लिनिक हो जाता है। और due to that triclinic we can say A is not equal to B is not equal to C, alpha beta और गामा कुछ भी सही 90 नहीं है। इसका मीनिंग क्या हो जाएगा कि इसमें सब कुछ कैंसिल है, 90 नहीं है, तो ये होगा ट्राई क्लिनिक। ऐसे नाम हमें याद रखने होंगे, ये एमसीक्यू के लिए है दोस्तों। दूसरी चीज़ अब बच गया मोनोक्लिनिक। मोनोक्लिनिक में क्या होता है कि भाई ये जो है वो अल्फ़ा बीटा और गामा तो डिफरेंट ही है तीनों, लेकिन ये दोनों अल-, अल्फ़ा और गामा दोनों 90 होते हैं, बीटा 90 नहीं होता, थोड़ा सा यहाँ से बेंट होता है, थोड़ा सा ऊपर से ही बेंट रहता है, बाकी ये सब 90 एंगल मिलता है। कुछ समझ में आया दोस्तों? तो ऐसे इसको किया जाता है प्रिपेयर। यहाँ पे लिखा हुआ है कि a French mathematician Bravais showed that there are only 14 possible, possible three dimensional lattice. There are called, these are called Bravais lattice. Unit cell of this lattice are shown in the following boxes. The characteristic of this primitive unit cell along with the centered unit cell that they are formed have been listed in 1.3. ये 1.3 है। 7 primitive unit cell and their possible variation as centered unit cell. वो हमारा टेबल रहेगा। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, तो इसके लिए भी हम थोड़ा सा अच्छे से समझेंगे तो ज़्यादा मज़ा आएगा। तो देख सकते हैं हम यहाँ पे कि इसको कैसे हम क्लियर कर सकते हैं। तो आपको तो याद है ये क्यूबिक है, तो इसका क्यूब यहाँ पे था ये वाला, तो इसके अकॉर्डिंग अब आपको पॉसिबल वेरिएशन याद रखने हैं। अगर क्यूब टाइप का अगर देखेंगे आप तो इसमें से तीन मिलते हैं, एक प्रिमिटिव, बॉडी सेंटर्ड और फेस सेंटर्ड। और आपने देखा है कि क्यूबिक होगा तो A equal to B equal to C, alpha beta gamma 90 रहता है। N A C L, zinc blende and C U O आपको कंपलसरी याद रखना है। एन ए सी एल नमक भी क्या है, तो ये आपका क्यूबिक लेटाइस है। टेट्रागोनल की बात कर रहे हैं हम, तो टेट्रागोनल के अंदर प्रिमिटिव एंड बॉडी सेंटर्ड, तो ये दोनों हैं, ओनली टू टाइप of unit cell can be seen in tetragonal. Then उसमें आपने देखा कि टेट्रागोनल मीन्स ऑयल टिन और उसके अंदर A equal to B but C similar नहीं होता और उसमें सब सारे एंगल्स जो है वो 90 के रहते हैं। और ये टेट्रा में टिन है तो टीन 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 सब याद रखना, टीन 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 करके, टिन वाइट वाला, टिन ऑक्साइड और titanium oxide and calcium sulphate. Orthorhombic sulphur के अंदर, सॉरी ऑर्थोरोम्बिक के अंदर देखेंगे ये यूनिक एग्जाम्पल है दोस्तों, और ये भी क्यूबिक यूनिक है क्योंकि सब कुछ इक्वल है, और ये यूनिक है क्योंकि इसमें चारों पॉसिबल वेरिएशन दिख रहे हैं उसमें, और इसमें सब कुछ डिफरेंट हो जाएगा क्योंकि आपने देखा ये सीपीयू है तो सीपीयू के अंदर सब डिफरेंट लेकिन एंगल्स 19, और रोहम्बिक, रोहम्बिक ऑर्थोरोम्बिक में रोहम्बिक सल्फर आएगा K N O three and B S O four. Hexagonal primitive के अंदर प्रिमिटिव रहता है, तो ऐसे प्रिमिटिव वाले तीन हैं, एक हेक्सागोनल और रोहम्बोहेड्रल मतलब ट्राइगोनल, और तीसरा था अपना ट्राइक्लिनिक, ये वाला जो हम नेक्स्ट पेज पे भी देख सकते हैं। तो ये सब में सिर्फ प्रिमिटिव मिलता है। यहाँ पे देखोगे तो ये सब इक्वल है, ये सब कुछ हमने आगे चर्चा कर ली है। ग्रेफाइट पेंसिल के जैसा बोला, ग्रेफाइट होता है उसमें, Z N O C D S, calcite और एच सिन्ना बार पूछा ली, एक दो बार पूछ भी लिया है इन्होंने, तो इसीलिए इसको थोड़ा सा सीरियसली समझना होगा दोस्तों। और आगे देखेंगे तो यहाँ पे एक हमें दिख रहा है ये इसके अंदर मोनोक्लिनिक है, जो आपका स्ट्रक्चर था A is not equal to B is not equal to C, और ट्राइक्लिनिक में only primitive not equal, all all are not equal, लेकिन अल्फा बीटा गामा भी उसका सेम नहीं है, ये स्पेसिफिकली आपको याद रखना है। और इसमें वो वाला मोनोक्लिनिक जो है उसमें मोनोक्लिनिक सल्फर और N A two S O four ten H two O, ये दोनों इसके अंदर आएंगे। और ट्राइक्लिनिक के अंदर potassium dichromate, copper sulphate five H two O and boric acid. दोस्तों समझ में आया? ये एग्जाम्पल के तौर पे एक एम सी क्यू कंपलसरी आ जाता है, तो आपको इसको निगलेक्ट नहीं करना है। अब इस यही जो टेबल देखा उसके अकॉर्डिंग, ये टेबल जो था उसके अकॉर्डिंग 14 जो ब्रेविस लेटाइस है वो कैसे दे, सिर्फ हमें इसको जानना है कि भाई आपको बताया गया था कि क्यूबिक वाला अगर सुनना है तो क्यूबिक वाले में तीन होते हैं, प्रिमिटिव, बॉडी सेंटर और फेस सेंटर, जो आपने यहाँ पे देखा टेबल में, primitive, body centre, face centre, cubic में, तो देख सकते हो यहाँ पे। और ऐसे ही ये आता है टेट्रागोनल, तो आपने देखा यहाँ पे टेट्रागोनल में प्रिमिटिव और बॉडी सेंटर रहता है, तो देख सकते हो यहाँ पे टेट्रागोनल में प्रिमिटिव और बॉडी सेंटर रहेगा। ऐसे ही आप सामने वाले पेज पे देखोगे ऑर्थोरोम्बिक है तो चारों है यहाँ पे। ये सब कुछ आपको याद रखना है। उसमें क्या-क्या स्पेसिफिकेशन है, one side different length to another, two angle between 19 इसके अंदर। और इसमें क्या होता है, यूनिक साइड एंगल between faces all 90 degree. अब आगे मोनोक्लिनिक लेटिस के अंदर दो हो जाते हैं, ये दिखा ना लेस देन 90 और मोर देन 90, तो ये चेंज हो जाता है। इसीलिए हमने मोनोक्लिनिक के अंदर बोला था अल्फ़ा इक्वल टू बीटा, लेकिन ये जो गामा है वो थोड़ा चेंज हो जाता है, is not equal to 90। इसमें ऊपर वाला 90 से ज़्यादा होता है और नीचे वाला जो है वो 90 से कम होता है। उसका बेंट थोड़ा सा स्ट्रक्चर की वजह से ऐसा हमें दिखता है। और यहाँ पे ये जो लास्ट दिख रहा है हमें हेक्सागोनल के अंदर, हमने भी दिखा था कि हेक्सागोनल में हमें क्या मिल रहा था, ओनली प्रिमिटिव मिल रहा था, वो ये है आपका। और उसके बाद आया unit cell रोहम्बोहेड्रल, तो रोहम्बोहेड्रल में हमें क्या मिल रहा था दोस्तों, आदिम ओनली unit cell मिलता था। और वो भी है लास्ट अपना कौन, ट्राइक्लिनिक, उसमें भी यही मिल रहा है। लेकिन ये देखा आपने, ये स्ट्रक्चर एकदम सिमेट्री है, ये थोड़ा बेंट हो गया और ये ज़्यादा बेंट हो गया, सब कुछ अलग-अलग हो गया, कुछ भी सिमिलर नहीं होता। यहाँ पे ऐसा लिखा हुआ है। तो समझ में आया दोस्तों, ये वीडियो इसीलिए बनाया हमने ऐसे क्योंकि इसमें स्ट्रक्चर्स दिखाने थे। स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग उसके अंदर जो दिखा हुआ है बुक के अंदर, उसमें से एमसीक्यू बेस्ड है, तो आप लोगों को अच्छे से ध्यान में रख के इसको प्रिपेयर करना है। ये number of atom in cell, ये हमने ऑलरेडी, अ, डिस्कस अगले वीडियो में कर लिया है। नेक्स्ट टॉपिक हम कल देखेंगे। Thank you.